hare krishna, दंडवत प्रणाम। आप सभी भक्तों के चरण कमलों में मेरा सादर प्रणाम, कृपया स्वीकारें। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। आज हम लोग देखने वाले हैं ठाकुर जी का बहुत ही सुंदर सा ब्लू कलर का mastak shringar हमने कैसे बनाया है, आइए देखते हैं। ये स्टोन्स है मेरे पास और कुछ ज्वेलरी वायर थोड़ा सा ही चाहिए और जरदोज़ी है फिर हमारे पास जो सिंपल गोल्डन है और कुछ भी नहीं है इसमें। और जरकन लेस है हमारे पास। हमारे पास एक प्लास्टिक का ट्रांसपेरेंट शीट है, फेवी बॉन्ड है, कैंची है। इन सबको यूज़ करके हम लोग बनाएंगे mastak shringar सुंदर सा भगवान के लिए। तो मैंने एक छोटे से प्लास्टिक पे ग्लू लगा लिया है और जरदोज़ी को यूज़ करते हुए मैं इसको सर्कल में एक पैच बनाने की कोशिश कर रही हूँ। दो लेयर, तीन लेयर मैं जरदोज़ी के लगाऊंगी इसमें। आपको ध्यान ये देना है कि जरदोज़ी बहुत ज़्यादा खिंचाए ना, एक एंड उसका चिपका दीजिए पहले, जल्दी से चिपक जाता है। फेवी बॉन्ड यूज़ करने का यही बेनिफिट होता है, नहीं तो फैब्रिक ग्लू जो यूज़ करते हैं हम वो थोड़ा सा टाइम लेता है सूखने के लिए और फेवी बॉन्ड जल्दी से ही सूख जाता है। तो इस प्रकार से मेरा तीन लेयर, दो लेयर या ढाई लेयर आप कह सकते हैं, आ, इस पे लग गया है। अब इसको मैं आ, जितना मुझे ज़रूरत है उतना मैं रख के बाकी काट लूँगी और इसको दो सेकंड तीन सेकंड फिर से चिपकने के लिए छोड़ दूँगी। और काटने के बाद में फिर ये परफेक्ट शेप आया है नहीं आया है वो समझ में आएगा। तो मैंने अपने हिसाब से कैंची से काट ले लिया और फिर अभी मेरे पास ये रेडी है। देखिए थोड़ा सा जरदोज़ी का शेप दिख रहा है, लेकिन वो कैसे कवर अप होगा वो दिखेगा आगे आपको वीडियोस में। तो मैंने सेंटर में लगाया है अपना स्टोन, जो भी आपके पास अवेलेबल हो, पैच, कुंदन या फ्लावर या कुछ भी आपके पास जो भी अवेलेबल हो वो आप फिलअप करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। ऐसे करके मैंने तीन चार अच्छे से उसमें स्टोन प्लेस कर दिए हैं। सबका फेसिंग ऐसा हो कि पीछे गैप ना दिखे और सामने से वो हर जगह से अच्छे एंगल में उनका प्रेजेंटेशन हो और जो बूटी है, जो पैच हमारा बना बन रहा है उसको बहुत अच्छा व्यू मिले, किसी भी एंगल से आप देखें। और इस प्रकार से अब हमारी ये बूटी जो है वो तैयार हो गई है। अब जो है जरकन का मैं और एक लेयर लगा के ले लूँगी इसके ऊपर, और एक हल्का सा विजिबल है एज, जो हमारा पहला लेयर था जरदोज़ी का वो विजिबल है, तो उसको मैं स्टोन्स की जो जरकन है उसको मैं हाइड करने के लिए यूज़ कर रही हूँ। तो उसको हल्के से मैंने प्रेस कर दिया नीडल की मदद से और वो एज जो है कम विजिबल हो रहा है। और जब वो थोड़ा सा सूख जाएगा तब मैं उसको हाथ से भी प्रेस कर दूंगी और सर्कल को इवन बना लूँगी और वो पूरा ही जो एज दिख रहा था अनइवन सा वो गायब हो गया है, वो हाइड हो गया है। तो ये बहुत ही सुंदर सा हमारा पैच अब रेडी बन के तैयार हो गया है।
और आप इसको ऐसे ही रख सकते हैं या फिर आप इस पर और काम भी कर सकते हैं, या मल्टीपल आप ऐसे बना के ड्रेस में भी यूज़ कर सकते हैं। ये मेरे पास है ज्वेलरी वायर, और ज्वेलरी वायर के एज को मैंने अब काम करके लेना है और इसके लिए मैं कैंची यूज़ कर रही हूँ। कैंची यूज़ करके मैं जिस प्रकार से वीडियो में दिख रहा है उस प्रकार से एक फ्रिक्शन पैदा करते हुए वायर को तान रही हूँ। तो ये बहुत ही सुंदर सा जो टेंड्रिल का शेप होता है वो उसने ले लिया वायर ने, और जितना मुझे लेंथ चाहिए वो मैंने लेंथ डिसाइड करके ये काट के ले लिया वायर। ये बहुत ही इजी है और बहुत ही परफेक्ट शेप आता है, आ, लेकिन जितना छोटा चाहिए आपको उतना उतना और लास्ट, उतना और एंड की तरफ आपको बढ़ना पड़ता है। ज़्यादा बड़ा चाहिए तो और आपको पास में आना पड़ेगा। तो ये इस बहुत ही सिंपल सा एक ट्रिक है जो अगर हम हाथ से करने जाएं तो वो अनइवन सा या उसका जो कर्व है वो बराबर नहीं आता, लेकिन अगर हम लोग ये ट्रिक यूज़ करके अगर ये ऐसा शेप बनाना चाहते हैं तो बहुत ही ईजीली और बहुत ही परफेक्ट शेप आ जाता है। तो ऐसे तीन मैंने रेडी करके रखे हैं और इनके ऊपर अब हमको काम करके लेना है। तो अब मेरे पास ये लटकन बीड्स हैं, ये हर ज्वेलरी वायर के एंड पे मैं लगाने वाली हूँ। उसको स्टिक करने के लिए बस मैं सिर्फ फेविबॉन्ड यूज़ करूँगी एंड पे, और एंड पे मैंने वो लटकन स्टिक कर देना है। और इसके बाद वीडियो में नहीं दिख पा रहा है, लेकिन मैंने एक बीड और लगा दिया था जो सेम कलर का है, जो मैं यूज़ करने वाली हूँ आगे। तो मैंने चॉइस किए हैं तीन ब्लू बीड्स जो हल्के हल्के सेम ब्लू कलर के ही हैं, लेकिन हल्का ग्रेडियंट अलग है। तो उनको मैं यूज़ कर रही हूँ क्योंकि मेरी ब्लू वाली ज्वेलरी का भी चल रहा है कुछ प्रिपरेशन, तो मैं सब कुछ ब्लू ब्लू में बना रही हूँ। इस प्रकार से ये मेरे जो लटकन है तीनों तैयार हो गए, वायर में स्टिक हो गए हैं। इनको सूखने के लिए अब मैंने छोड़ देना है। और जो मेरे ब्लू बीड्स हैं वो मैं इनमें सिंपल पिरो लूँगी। ये सुई जैसे होते हैं तो इसमें नीडल भी लगाने की ज़रूरत नहीं होती। आराम से ये तीनों जो बीड्स आपको स्क्रीन पे दिख रहे हैं वो मैंने चॉइस किए हैं, वो मैं बस पिरो रही हूँ और तीनों में मैं पिरो के इनको रेडी करके ले लूँगी। ऐसे करके फिर मैंने ये रेडी करके रखा है। और ये थोड़ा शेप जो ऊपर नीचे हो जाता है वो आप आराम से मैनेज कर सकते हो क्योंकि वो वायर है अंदर। और अभी मैं इनका पोजीशनिंग देखकर इनको भी स्टिक कर दूंगी। तो कुछ इस प्रकार से मैंने इनका पोजीशन डिसाइड किया और इसको मैंने अब अपना जो पैच बनाया था हमने सर्कल वाला उसके ऊपर अब इनको फिक्स कर दिया। बहुत ही सुंदर, बहुत ही प्यारा और बहुत ही यूनिक सा ये माथा पट्टी या mastak shringar या turban accessory, आप कुछ भी कह सकते हैं इसको, और जैसे भी यूज़ करना चाहें यूज़ कर सकते हैं। पीछे जो फिनिशिंग है उसको आने के लिए हम लोगों ने एक और यहाँ पे जो शीट होती है हमारी, सेलो टेप भी लगा सकते हैं आप, मैंने शीट ही लगाई है, वही स्टिक करके ले ली है ताकि भगवान के जो पगड़ी में जाए तो वो भगवान को इनकन्वीनियंस ना हो।
पीछे से फिनिशिंग अच्छी हो, कुछ तार वार ना चुभे भगवान को। तो इस प्रकार से हमारा ये बहुत ही सुंदर सा mastak shringar रेडी है। और इसको अब हम थोड़ा सा और बनाएंगे, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा था कि थोड़ा सा कुछ और एक्स्ट्रा होना चाहिए अगर हम लोग ब्लू ले रहे हैं तो। ब्लू थीम है हमारा ज्वेलरी का। तो, तो मेरे पास, अ, जो ब्लू बीड्स होते हैं इस प्रकार के कुछ, इसको क्या कहते हैं मुझे नहीं पता, आपको पता हो तो आप मुझे ज़रूर शेयर करके बताइए कमेंट में, अ, ताकि मैं नेक्स्ट किसी से शेयर कर सकूं कि ये क्या कहलाते हैं। तो इस प्रकार के जो ये पाइप जैसे बीड्स होते हैं उनको मैंने ऐसे फैला के लगा दिया कि ये सर्कल का जो है हमारा बेस बन रहा है। तो ऐसे ही सिर्फ स्टिक कर दिया है, सिंपल सा। स्टिक करने के बाद इनको मैं वही पोजीशन करके ले लूँगी कि सबका फेसिंग, सबका एंगल प्रॉपर आए और सबका जो बेस्ट व्यू है वो उस mastak shringar को या उस kalangi को हमारे मिले। तो इस प्रकार से अब मैंने उसको प्लेस कर दिया, थोड़ा सा प्रेस कर दिया और सूखने के लिए छोड़ दिया। अब इसके बाद मेरे पास, अ, जरकन लेस है और जरकन या जरदोज़ी में मैं कंफ्यूज थी कि मैं क्या लगाऊं क्या नहीं। जरकन लगाया फिर मैंने, और जरकन लगाते ही बहुत ही अच्छा हाईलाइट होने लग गया। अब फिर मुझे और लग रहा था कि जरदोज़ी लगाऊं या नहीं, लेकिन फिर मैंने फाइनली सोचा कि जरदोज़ी से फिर मैं एक और बार हाईलाइट कर देती हूँ। तो फिर मैंने जरदोज़ी भी लगाई और जरकन भी लगाया, दोनों लगा दिए। ये बहुत ही सुंदर बन के आया है। आ, मानिए आप कि, आ, ये वीडियो में उतना सुंदर नहीं दिखेगा जितना सुंदर एक्चुअली में है। जितने सुंदर हम लोग होते हैं उतना अच्छा फ़ोटो नहीं आता है, एटलीस्ट मेरा। तो ऐसा ही कुछ ये मेरे पैच के साथ भी हो रहा है, लेकिन ये बहुत ही सुंदर बन के आया है और जब हम लोग ब्लू shringar करेंगे तो बहुत ही सुंदर इसका रूप निखर के आएगा। तो ये मेरा आज का वीडियो था, बहुत ही सुंदर छोटा सा mastak shringar जो बहुत ही काम का है, भगवान के पगड़ी पे बहुत ही सुंदर दिखता है। तो आप भी इसी प्रकार से अपने घर में बनाइए और अच्छा लगे तो कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए इतना ही था। hare krishna, दंडवत प्रणाम।